सर जिस तरह से भी पाकिस्तान की हालत है वहां पे आलठीक हालत अलग से वहां से खराब है चाहें रोटी हो आटा हो चावल सब परशानी अभी कहीं उनको यहां तक राइफल से वहां पे उसकी निगरानी करनी पर वहीं दूसरी तरफा कर देखा जाए वहां के मैजीरों पर हमले हो रहें 111 पेशार में लोगों की मृत्ति हुई तो इस तरह से भारत में लोग हिंदू मुस्लिम करते हैं कहते हैं हिंदू मुस्लिम का दुश्मान है यहां मानवा दिगार का मुद्दा उठाई आता है तो जब पाकिस्तान में इस्लामिक कंट्री है लग 95% मुहां मुस्लिम के महजिरते हमला करता है तो इसको लेके किस तरह से आप इसको देखते हैं मस्जिद उनके लिए मस्जिद मुक्सिर्फ बहाना है वह कुछ नहीं है वह अभी जिसका मस्जिद तोड़े हैं अहमेदिया उसको अलप संख्यक मानते हैं वो सिर्फ सुनी इतना बढ़ाध वाध अबबाद वटाईए अब्रवाध होगा क्यूं नहीं जहां 117 साधियों में गीफ्ट दिया जाएगा उस देश का क्या होगा कापी कलम दिये हैं क्या किसी बच्छे को प्रुच्छाहित कि यह क्या इतने बड़े-बड़े-बच्छे 117 जुद्ध है जु जब तुम घरगार एके सेहतालिस बांट रहे हो रियक्शन में कि भारत आजाएगा नहीं ज़रूरत है आज ब्रिटेन के रास्टपत यह कल अमेरीका के राष्ट पत्यक्त बनेंगे द्यान के बल पे बिबेट के बल पे और सेहता है वह जमान लध गया परमार वन खाओ बेज दिया ना तुम्हारा बहुत दोस्ता याद है चीनियों का जो हंडरवियर होता है न हूसी का मास्क बन लोगों के चीनियों के चड़ी का मास्क पहनो सरम तो आती नहीं है कि एकिसात आजाद हुए थे कर अला कि पूछो कि एक तरफ मुसल्मार है एक तरफ काफिर है पुछो अपने अल्ला से कृटेड में भी गुषा देते ले को इसलाम बहुत तकत्तवर है अल्ला बहुत तकत्राइब कहां है भई बलाव यह पिछ पर ममाज पढ़े हैं तुपा कि यह खड़ा हो गया जो इनके लिए समर्तन करता है यह गदार है यह किसी के नहीं है क्या बात कर रहे हैं कि में मस्जीद तोड़ेंगे अपकाणिस्तान में उनका उनके रासम भाज रहे तो उनको रोख दिये यह किसी के नहीं है यह कुछ नहीं बस मासमाने यह एक तरह से कि अरा राजक्ति अरह सबसे जएदा जैने अरब के साथी अरभिया के यह सब से जादे बंहें है छोद में सबसे जादे भासी हैu हा यह है पाकिस्तान की नेता का बयान आया टीएलपी का पार्टी का नेता है झाल देगा मोदिजय को कंगला करके चोडएंगे आठ साल वा आठ साल में तुम्हारी हैंसित तुम को पांच टुकडे में कर देंगे तालिया बजाएंगे बहुत भेते थे बंब आप राजी नहीं लोग खाना कहओ इंडिया को दुनिया को डरादेंगे इस्लाम कायम कर देंगे कुछ भी कर देंगे जमाना लट गया अब बम और बारूत से नहीं होने वाला पॉपवर बम लेके और पीछे डाल लो भूख ने लगेगी इसलिए कि परमारु में ताकत होता है ना यह जहाज में परमारु का इतना बड़ा गोला डाल देते हैं तो दस साल वह चलती है तो एक काम करवाटा की जरूरत नहीं पीछे वही परमारु का ठुकड़ा ठोड़ा ठोड़ा डालने पूरे पाकिस्तानियों कसम से भूख ही नहीं लगेगी तुम्हारे लिए सबसे सस्ता इलाज बता रहें वही जो टुकड़ा ठोटे चोटे बम बनाया हो तो उसको और छोटा करके इतना बड़ा बड़ा करक सबसे सस्ता इलाज बता रहें लेकिन उसके लिए कुछ जानना पड़ेगा इसलिए कि तुम परमारु बंभी चुरा के लाए हो अपने तरफ से इजात नहीं किये हो यह सारी दुनिया जानती है और काट पर आगया जुद्ध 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 लोग रोज गाली दे रहें भूको मर रहें अभी तुम्हारे पाली बंद खानवाला है और तुम कुछ कर नहीं पर lucu के चिलातं रहें तुम्हारा SOWD talents divा डुबाई कि दुनिया की सारी सारे भारत में कर रहें रहें यस्ट में वहां आता है सांती होती है हमारे देखते हैं कि यह सकतार ब Cat सियोज हैं हम कंपनी के हाँ तुम्हारे पास भी है बड़े बड़े आतंकवादी जैसे मुहम्मद तो फला भला हाफिस सई हाँ वह बड़े बड़े दुनिया के सबसे बड़े वही मिलता है और पालो पालो अब जब आम बबून का पेंड लगा तो उसमें आम मिलेगा भारत तो बहुत अचाता अब तुम्हारे उपर हो रहा है तो बहुत बुरा है बहुत देखो आप गुट टेरोरीजम बड़े तीरोरीजम नहीं होता है टेरोरीजम और घर में सांप पालो गे तो सांप एक दिन जब उसको भूख लगेगा तो कटेगा तुमको और तुम लोग है जो इस अला का मेरेटिव है ना दों अला का मेरेटिव यहां अला का मेरटिव दुनिया में जब भिलाने की कोशिध करे जो ही एक दिन पूरे इसलाम जगत को दूब आनल ना फूत पूरा ये जिस दिन पूटेगा को उई तो इसलाम को तो